अलो गाइज गुड मॉर्निंग टू अला फ्यू आज की इस वीडियो में हम एडिसेंट टू कार्बन हेट्रो एटम मुल्टिपल बॉंड टाइप ओफ रियक्शन एक्स्प्रेइन करेंगे कि किस तरह से जो हमारे हेट्रो एट्रो एक्स्प्रेश एक्स्प्रेशन तो इसी के बारे में हम जो एक्स्प्लेंगे तो इसमें स्पेशली मेकेनिजम ऑफ मेटल हाइड्राइड रेडक्शन आफ सेचुरेटेड एंड अनसेचुरेटेड कार्बॉनिल कंपाउंड इसमें स्पेशली हम रेडक्शन रियक्शन को एक्स्प्रेंग करेंगे जो किसके तरू होगा मेटल हाइड्राइड के तरू ह होगा कि इसमें जो मेटल हईडाइड हमारा यूज होगा इस्पेशली लिथियम अलुमीनियम हईड़ाइड और सोडियम बोरो हड़ाइड है तो इस्पेशली ओल इस्पेशली ओल थी इसका मितलब है कि यह जो हमारे मेटल है ग्रुप को रिडूच्ट करते हैं किस तरह के ग्रुप को रिडूच्ट करने के लिए इनका यूज किया जाता है एक और भाकली करते हैं इस्टर करते हैं माइड करते हैं या फिर आपका जो है नाइटाइल करते हैं या एजाइड करते हैं so many types of groups all are reduced by them are not double bond c-heat triple bond c-heat c-heat triple bond c-heat है तो इसके मेकेनिजम की थूँ हम लर्न करेंगे तो इस रियक्षिन में होता क्या है दरीयक्षिन mechanism for metal hydride reduction is based on nucleophilic edition of hydride to the carbonyl carbon. अब आपको पता होगा कि जो हमारा ionic reaction होता है polar reaction होता है वो दो types का होता है एलेक्ट्रोफिलिक और नुक्लोफिलिक तो अगर वो substitution देगा एलेक्ट्रोफिलिक तो इसे एक लेक्ट्रोफिलिक substitution करते हैं अगर वो substitution देगा नुक्लिफिल के थूछ से हम नुक्लीफिलिक substitution करते हैं अगर वो addition reaction proceed करता है तो तो what is the addition reaction? addition reaction this is the you can say that this is property of unsaturation this is property of unsaturation in which whole of the molecules or atoms are binded to the reactant molecule by सिग्मा बांड विद दे ब्रेकिंग आफ पाई बॉन्ड इस केसे में होता क्या है कि जो हमारा अन्सेचुरेटेड ग्रूफ है सेचुरेटेड में कनवर्ट हो जाता है या हम यूं कर सकते हैं कि जो हमारा माली क्यूल से अगर वह स्पी हबडाइज है तो स्पी टू यह इसी पर जुड़ जाता है और यह जो एडिशन है यह हमारा सिस्टॉंस एडिशन हो सकता है सीनन्टे एडिशन हो सकता है काई तरह कि यह से टुक्याद लेकिन इसपेशली हम देखेंगे वाट इस दे डॉल औफ लिथियम अलुमीनियम हाइड डाइड दियूरिंग दे प्लस पर होता है अब पूरा का पूरा जो नेगेटिव चार्ज डायन है एल एच फोर माइनस यानि पूरा का पूरा अलुमीनियम यह हाइडोजन को ले करके यह निगेटिवली चार्ज्ट क्रेट कर लेता है तो इस तरह सी यह पावर्फुल रिडूसिंग एजन कहा जाता क्यों क्योंकि से लुमीनियम के पास चार हाइडोजन होता है हाइडायड आयन के फॉर में रिडू जह है यह देने का इंद फॉर्म आफ हैस माइनस तो यह यह इसी लिए जह है पावर्फुल रिडूसिड रिडूसिग एजन कहा जाता है यह इसीज़ पावर्फुल रिडेवेयाड सेट्स याली याम है मेनीय मेन है डायडों प्रिपे कैसे करते हैं यह यह बनता कैसे है कुछ इसके फॉंक्शन को तो इस्पेसली देखा जाए तो लीथियम अलुमीनियम हाई डाइड इस वन आप दी मोस्ट इंपोर्टेंट एंड यूस फोर रेजेंट फॉर दरी डक्शन आफ कार्बोनिल कंपाउंस एलांग विट मेनी अधर कंपाउंस दूसरे कंपाउंड के अपेप्चा जो है यह इस्पेसली एगर हम देखा जाए तो हम थोड़ा सा इसे कॉण्साइस करके बताना चाहेंगे आपको इसे प्रिप्रेशन के बारे में प्रेशली हमें इसके करेक्टर्स के बारें पढ़ना है कि हाउडू इस वर्क बट थोड़ा साइस के प्रिप्रेशन के बारें बता दें कि यह किस तरह से जो है इसको प्रिपेर किया जाता है इस प्रेशली जो लीथियम अलुमीनियम हाइडाइड का प्रेशन किया जाता है लीथियम हाइड्राइड का रियक्षन जो है एलुमीनियम क्लोराइड के साथ कराया जाता है इंदा प्रजिंस साथ ड्राइधर के प्रजिंस में या तो फिर टेट्रा हैडो फिरॉरान के प्रजिंस में तो इस तरह से फार्मेशन होता है पोलर माली के ओल लीथियम एलुमीन और इस पूरे processus में जो precipitated lithium chloride भी थोड़ा बहुत फॉर्म होता है तो जो अन्रेक्टेड होता है तो इसे जो है filtration के तुरू रिमूब कर दिया जाता है और जो filtrate हमारा आता है उस filtrate को वह operate करते हैं the absence of air and then the carbon dioxide when lithium aluminum hydride is obtained as a gray solid और वहाँ पर एक ग्रेसालिट का फॉर्मेशन हो जाता है so it is spontaneously inflammable and reacts violently with water and alcohol with the evolution of hydrogen वाव यह जो होता है यह करता है किसके साथ करता है hydrogen sorry yes to go के साथ करता है alcohol के साथ करता है it is salvo in ether tetrahydroferon and dioxin इसकी जो solvety properties है वो क्या होती है कि यह जह एथर में salvo होता है tetrahydroferon में salvo होता है और फिर डाई और जैन में salvo होता है तो सो और इसी के साथ साथ एक इसका देखे तो एक इसका जुड़वा भाई भी है जिससे हम sodium borohydride कहते हैं यहां पर sodium जो है यह metal positively charged है और बोरान जो है यह hydrogen के साथ निगली चार्ज्ट करता है अगर दोनों का थोड़ा सा हम functionally करें तो यह देखा जाता है कि लीथियम अलुमीनियम हाइड डायट इस वेरी रेक्टिव विल रिडियूज्ट मोस्ट कार्बोनिल फंक्शनल्टी सच आज कार्बाक्सलिक एसीड अल्कोहल एमीन इसक्ता इसक्ता और उसी के वाजमें अगर हम sodium borohydride की बात करें तो sodium borohydride is much milder can be used to selectively reduced aldehyde ketone and acid halide in the presence of other functionality यानि अगर दोनों के character के बारे में थोड़ा सा हम compression करें तो जो लीथियम अलुमीनियम हाइड होता है मारा यह ज्यादा powerful होता है विथ रिस्पेक्ट यानिन कंप्रेजन टू sodium borohydride sodium borohydride की तुर्णा में तो especially आए देखते हैं कि यह लीथियम अलुमीनियम हाइड किस तरह से और किस किस टाइब की functional group को यह reduced कर सकता है तो आए इसके थोड़ा सा general character के बारे में देखते हैं अगर हम लीथियम अलुमीनियम हाइड की structure के बारे में explain करें तो आप देख सकते हैं कि लीथियम अलुमीनियम हाइड का structure कुछ इस तरह से होता है कि लीथियम जो है positively charged होता है Aluminium यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Hydrogen Burned होता है जो 4 Valences हो करता है और इसके उपर Negative Charged किये Create होता है तो इसका मतलब यह हुआ कि यही Aluminium यह क्या करेगा One by One प्रतीख Hydrogen को Hydride 9 के फॉर में यहाँ से यह है यह Remove करता है और इस Lithium Aluminium Hydride का जो IPAC नेम है वो है Lithium Tetra Hydro Aluminate 3rd This is the Lithium Tetra Hydro Aluminate 3rd तो आईए इसके हम कुछ करेक्टर्स के बारें देखते है तो इसके कुछ जनरल करेक्टर्स इस तरह से हैं कि Lithium Aluminium Hydride All Carbonyl Groups are Reduced यानि जितने भी Carbonyl Groups हैं C Double Bondo Groups Sorry C Double Bondo Especially जो है Carbonyl Group तो होता है इसे हम Carbonyl Group कहते हैं लेकिन ये Carbonyl कब कहा जाता है ये कहा जाता Especially in case of Aldehyde and Ketones only Only the C Double Bondo of Aldehyde and Ketones are called Carbonyl Groups And hence Aldehyde and Ketones are collectively called Carbonyl Compounds क्यों उन्हें Carbonyl Compounds कहा जाते हैं बहुत सारे ऐसे Compounds हैं जिसमें C Double Bondo होता है लेकिन हम उसे Carbonyl नहीं कहते हैं तो इसका reason क्या होता है तो आईए इसका थोड़ा सा reason हमारे को बताते हैं जैसे ये देखा जाए अगर R C Double Bondo H और यहां पर है R C Double Bondo R यह हमारा LDID है हमारा की टों ओके तो यहां C Double Bondo ग्रूप आया जाता है दोनों में आप देख सकते हैं और इसी की respect में अगर दूसरा माली की उलमले C Double Bondo OH तो यहां भी देखिए यहां पर C Double Bondo है यहां परने C Double Bondo CL यहां भी C Double Bondo है यहां परने C Double Bondo OR तो यहां भी आप देख सकते हैं C Double Bondo है यहां इसे ने C Double Bondo O C Double Bondo तो यहां भी देखिए C Double Bondo है लाइक दिस यहां फिर R C Double Bondo M1 के केस में देखा जाए तो यहां भी C Double Bondo है तो आप देख सकते हैं हर जगर C Double Bondo है लेकिन अगर point आप देखा जाए तो किवल यही दो ऐसे molecules हैं अलिहईड और किटोन जिनको हम collectively कर सकते हैं Carbonyl Compound Carbonyl Compound इन्ही को हम Carbonyl Compound कर सकते हैं बाके को हम Carbonyl Compound नहीं कर सकते abbiamo इन्ही के CDDV1N2 को ही हम Carbonyl कर सकते हैं तो क्या main character होता है इस carbonil group को identify करने का या इन्हें क्यों carbonil group कहा जाता है बाकी को नहीं कहा जाता तो इसका सबसे बड़ा reason होता है polarity, high polarity between carbon and oxygen carbon and oxygen के बीच में जो polarization है बहुत high होता है they are highly polar, these two molecules are highly polar यानि highly polar का मतलब यहां से bond इधर move करेगा carbon plus हो जाएगा, oxygen minus हो जाएगा, same चीज oxygen minus हो जाएगा, carbon plus हो जाएगा तो आप देख सकते हैं कि दोनों में polarity produced हो गई, अब आप यह कहना चाहेंगे कि वो same चीज़त यहां भी हो सकती है क्योंकि जब molecule same है, तो इनके बीच में भी polarization हो सकता है, यह यहां सकता है और यह negative होगा, यह positive होगा फिर यह यहां सकता है, यह negative होगा, यह positive होगा and so on अब हम यह देखना है, इन दोनों cases का जड़ा हम अध्यन करें, तो यहां पर हम पाएंगे क्या, कि इस carbon से alkyl group जुड़ा है, इस carbon से दोनों तरफ alkyl group जुड़ा है, तो होता क्या है, कि alkyl group के पास कोई extra loan pair नहीं होता, कि जो provide कर सके, inductive effect जरूर create करता है, थोड़ा बहुत यह minimization करता है, जो induced magnetic field को जरूर बढ़ाता है, लेकिन इस stabilization में, यह जो centralized electron है, यह थोड़ा सा displace होता है इस carbon की तरफ, यानि जो carbon-carbon की बीच के भी bond formation हुआ है, यह जो central electron है, इस positivity के नाते थोड़ा सा attract हो जाते हैं इस carbon की तरफ, but whole number of electrons are 6, that is not it, वो 6 ही रहते हैं, यानि इसकी balance ही जो है, वो minimize ही रहती है, वो totally fulfilled नहीं होती है, वही सेम चीज़े इसमें भी होता है, ुआ हा, लेकिन अगर इस case में देखा जाए, particularly, हम एacid के case में देखें, acid hyalide के case में देखें, इस्टर के case में देखें, एनिहटाइट के case में देखें, या फिर एमाईड के case में देखें, तो यहां पर क्या होता है, कि polarity ज़रूर है लेकिन इसके साथ एक heteroatum सब में देखिए यहां भी heteroatum जुड़ा है यहां भी heteroatum जुड़ा है यहां भी heteroatum जुड़ा है तो क्या हो इस heteroatum की क्या functionality है कि यह heteroatum अपना इस loan pair इस deficient carbon को provide कर देता है जैसे ही deficient carbon को provide करता है तो होता क्या है carbon की deficiency जो है यहाँ stabilize हो जाती है जब इसकी deficiency stabilize हो जाती है तो जो main reaction create करने का addition reaction at the center वो क्या होता है उसके chances बहुत low हो जाते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ है इसका मतलब यह हुआ कि यह molecule जो है polar नहीं है इसमें polarity नहीं create हो रही है तो सेम ओही चीज़ भी यह भी stabilize कर देता है carbon को यह भी stabilize कर देता है nitrogen भी stabilize कर देता है hydrogen oxygen भी और इस तरह से सारे जो है को stabilize कर देते हैं तो जब हमारा polarized group stabilize हो जाता है तो फिर इस फर्दर reaction देगा ंक से तो इस लिए हम इस groups को C double bond O कर सकते हैं especially jd बानकर सकते हैं इतना तो समझ मागिया होगा आपके आए हम फर्दर आगे चलते हैं तो हम बात कर रहे थे ली थे मेलुमिनियम हडाइट के स्पेसल करेक्टर की तो पहला क्या है और सी डबल बांड ग्रूप सारे ग्रूप्स जो है उस टाइप के रिडियूजड हो जाते हैं दूसरा क्या है कि मेनी अधर फंक्शनल ग्रूप सारे डूजड होते हैं उनका भी एरटेक्शन करता है और ओबर ओल रियक्संस में क्या होता है कि जो एजडिख हाइडोजन होता है वह हाइडोजन गैस के फौर में जन्रेट हो जाता है तो देर आर सो मेनी फंक्शनल ग्रूप्स बीचार and these groups are here you see that this is the carbonyl group and dehyde group sorry this is the one can say that this is RCH OR this looks some type seep sorry this is ketonic group or is not H is not here H may be but this is converted into alcohol and so on so many cases acid halide group group is hereldihide the alcohol will convert the acid halide add alcohol will convert here at a certain oxide group is here alcohol or acid acid halide two Malice of alcohol हां यहां कार्बाक्सलीक गरूफ है यह भी एक हb yani कोहल में यह होती है कि यह C double bond C और C triple bond C को reduced नहीं करता सब को reduced कर देगा लेकिन इन दोनों को reduced नहीं करता ठीक है लेकिन अगर यह unsaturation इस unsaturation के साथ क्या जुड़ा हुआ हो but when phenyl group is attached to beta carbon यहाँ पर देखिए phenyl group जुड़ा हुआ है यहाँ पर भी phenyl group जुड़ा हुआ है इसके साथ तो जैसे ही यह आपका alpha हुआ ए बीटा हुआ यह आपका alpha हुआ ए बीटा हुआ इसमें हुआ क्या कि यह है आपका cinnamon chloride यहाँ जुड़ा हुआ है ताभी lithium aluminium hydride को यह reduced कर देता है देखिए alcohol में 3-phenyl propanol 1 यहां पर इसका reduction हो जाता है तो ऐसा क्यों होता इसका reason है इसका reason यह है कि जब यह हमारा group यहां further delocalize करता है तो carbon positive होता है तो यहां पर यह bond यहां आता तो यह बना लेता plus तो जैसे यह plus बना तो यहां resonance stabilization के तुरू फिर यह further h और h में convert हो जाता है इस तरह से दोनो reduced हो जाते हैं और यही reason है कि जब बीटा position पर phenyl group आकर के जुड़ जाता है तो ऐसी इस्तती में c double bond c यह lithium aluminium hydride के तुरू very easily reduced हो जाता है ओके अब हम देखते हैं कि sodium borohydride इसकी functionality क्या होती है कि यह much less powerful reducing reagent होता है इसकी तुल नामे lithium aluminium hydride के तुल नामे यह selective reduction create करता जैसे aldehyde के साथ ketone के साथ और acid hyalide के साथ लेकिन यह this does not touch epoxide, ester, acid and nitrile यह इन सब को reduced नहीं करता है और साथ ही साथ यह unsaturated group carbon carbon double या triple को भी यह reduced नहीं करता है तो यह थोड़ा सा कम powerful होता है low powerful होता है with respect to lithium aluminium hydride अब आई यह देखते हैं किसके reaction procedures पर कि किस तरह से lithium aluminium hydride reaction create करता है और किस तरह से mechanism के थ्रू यह reduced product का formation करता है तो यहाँ पर simply हमने लिया है ketone molecule गा कि ketone molecule यह especially reduced हो रहा है किसमे alcohol में देख सकते है अल्कोहल में तो ketone किसमें reduced होता है secondary alcohol देता है LDH किसमें reduced होता है primary alcohol देता है and so on तो यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर four molecule लिया गया है ketone का क्यों लिया गया है कि क्योंकि यहाँ पर lithium aluminium hydride यह जो है four hydride iron जो है generate करता है तो four hydride iron जब generate करेगा तो जब चारों इस सी डबल बांड़ों को reduced करेंगे जब चार सी डबल बांड़ोंगा तब इन reduced होगा तो इसलिए होता क्या है कि जब ketone का lithium aluminium hydride के presence में reaction कराते हैं के साथ reaction कराते इथर के presence में तो यहाँ पर देखिए कि complex का formation होता है कुछी तरह से कि कुछी तरह से nucleophilic एडिसन होता है एक तरह से कहा जाए तो कैसे होता है क्योंकि इसमें यह जो एचा करके जुड़ा है इस कारबन से वो कहां से change ह habían aluminium से आप यहां देख सकते हैं इस aluminium से हां करके जुड़गे है ओकि और उर यहां पर आप दिखा सकते हैं इस aluminium के साथ यहां पर ए-च ठी November 13ocybin यहां पर एच अ तो अब आप देखें कि एए hydrogen कहां पर जुड़ गया है इस carbon के साथ तभी इसका mechanism हम आगे explain करेंगे यह तो further reaction है फिर further क्या होता है कि थोड़ा सा HD 5 होता है reaction और यहां पर देखिए कि 4 ketone molecule लिया जाता है यहां पर देखिए 4 alcohol इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर 4 ketone molecule लिया जाएगा फोर ketone molecule साथ टेकिंग ही है और यहां इसका मतलब यहां पर लिखा जाए 3 R2CO यह 3-1 molecule लिया तो यहां कितना बन जाता है यह 4 molecule बना देता है और further जब इसका H2SO4 एर S2O के साथ reduction होता है तो यहां पर देखिए 4 molecule of alcohol का formation करता है और साथ ही साथ इस reaction में क्या होता है कि यह आपका aluminium sulfate और lithium sulfate भी by product के form में बनते हैं तो अगर एक से साफ lithium aluminum hydride है तो यह क्या किया जाता है decomposed किया जाता है यहां देखिए H2O निकाला गया है क्योंकि और किसके दौरा H2O के दौरा या फिर acid के दौरा इसलिए H2O H2O यहां पर जोड़ा गया है कि यह excess lithium aluminum hydride को क्या करता है decomposed कर देता है और decomposition में देखिए क्या formation करता है lithium sulfate और aluminum sulfate का और hydrogen gas यहां से released हो जाती है तो इसलिए यहां पर H2O का जो है यूज किया गया है simply देखा जाया इस reaction में तो powdered lithium aluminum hydride is added to dry ether or tetrahydroferon and kept agitated in a flask which is fitted with a condenser and dropping funnel solution of the substance in ether is then gradually run into the flask so as to maintain a gentle boiling of the mixture the reduction product is decomposed by water and acid and so on over all these reactions अब आई इसके mechanism के बारे में देखते हैं तो mechanism में देखते क्या है कि जो इसका mechanism है it is suggested that as the nucleophilic hydride ion attack the positively charged carbonyl carbon and there is formation of aluminum complexes with the oxygen that is the reaction is concerted फिर वही बात यहां पर आ गई कि इस overall reaction को हम concerted reaction कहते हैं concerted का मतलब होता है कि bond का formation और bond की breaking जो होती है वो एक साथ होती है एक समय पर होती है simultaneous होती है इसलिए reaction हमारा concerted होता है इसे आप पिछले reactions में pericyclic reactions में पढ़ा होगा कि what is the meaning of concerted या what is the definition of concerted तो यहां घबडाने कोई बात नहीं concerted mechanism वो cyclic भी हो सकता है cyclic भी हो सकता है दोनों चीजें तो जैसे SN2 reaction आपका concerted reaction है E2 reaction आपका concerted reaction, pericyclic reaction आपका concerted reaction बहुत सारे ऐसे reactions है जो concerted reactions होते है तो इस mechanism में होता है क्या है कि the reagent can supply hydride ion to a large variety of compound hybing groups with polarized multiple bonds जिसमें multiple bonds present होता C double bond O, C triple bond N, C double bond N, N double bond O, etc., so many types of functional groups It is suggested that as the nucleophilic hydride ion attack the positively charged carbonyl carbon and aluminium complexes with oxygen that is the reaction is concerted I have told you before the intermediate first is formed in the first step as three more hydrogen here you see that this is the intermediate first is more hydrogen which are similarly transferred to three other molecule of the substrate to yield the complex second there is formation of another complex what happens the later on hydrolysis with water and acid like this this is HCl to give the reduced product that is the secondary alcohol and somewhat by-product in the form of aluminium chloride and lithium chloride and so on if we use H CM2O24 forth세요 if we vBhu 2 x Tutorial within the partnership through Dragon braucht consistent how do you see in the first step in being a podcast Its possible potential subsequent steps are slow because the electron-withdrawing effect of the alkyl group Inhibit the hydride and transfer It is seen that in reducing the carbonyl compound Half the hydrogen is supplied by the reagent And the other half is supplied by the solvent Here are two functions are taken place simultaneous One is the Half of the hydrogen is supplied by the reagent And the other half is supplied by the solvent Yarni, hydrogen होता है कुछ hydrogen reagent के थूँ सप्लाई होता है इसके थूँ कुछ hydrogen जो है solvent के थूँ सप्लाई होता है और इस तरह से ये reaction जो है perform होता है But it reacts readily with acidic hydrogen One fourth of the valuable reagent is lost in the formation of hydrogen on reacting with the hydrogen of acid आईए हम इस mechanism को आपको समझाते हैं कि किस तरह से ये mechanism प्रोसीड होगा है तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले फर्स्ट स्टेप में होता क्या है कि ये lithium aluminium hydride यहाँ पर ये करता क्या है कि यहाँ से ये एक hydride ion यहाँ पर देखिए एक hydride ion इस carbon पर attack कर रहा है ओके यानि nucleophilic addition हो रहा है carbon group पर और यहाँ से ये bond further deloclyze हो रहा है oxygen negative बना रहा है तो चुकि ये reaction थोड़ा सा fast होता है तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर hydrogen आ करके जुड़ जाता है और यहाँ यह जो हमारा nest iron है वो इस oxygen के साथ चुकि oxygen negative होता है तो यहाँ lithium जुड़ा है यह पूरा का पूरा कहां जुड़ जाता है इसके साथ जुड़ जाता है फर्दर क्या होता है अब tendency होती चुकि यहाँ पर तीन हाइडाइड मली यह है आपके तीन हाइडाइड एटम तो जब यहाँ तीन हाइडाइड एटम है तो इसका मतलब होगा कि तीन reagent यानि हमारा ketonic reagent यहाँ पर इसके साथ इस aluminum के साथ आइड हो सकता है तो इस reaction को हम कुछ steps को कम कर दिया है क्योंकि अब यहाँ अगर फिर हम एक hydride को attack कराए इसकी tone पर एक ओ यहाँ जोड़के फिर यहाँ से यह फार्म यानि यहाँ पर एक जो है फिर यहाँ पर aluminum एक oxygen जोड़के फिर formation कर लेता है इसी तरह से फिर दूसरे से कराए तो फिर इस तरह से formation होता है फिर चौते से कराए तो इस तरह से formation होता है तो इसलिए हमने यहाँ थ्री molecules को एक साथ लगा दिया और यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर formation हो गया the intermediate second in the form of this type of complex कि जहाँ पर यह ketonic चार molecules हो गए है और यह चारो जो है reduced हो चुका है और finally क्या होता है कि यह acid या water catalyze decomposition करा जाता हमने आपको पहले ही बता दिया है कि जो हमारा excess lithium aluminum होता है उससे हम decompose कर लेते है reactions में जिसके लिए हमें acid और water का यूज करना होता है तो यहाँ पर यह seal और water के साथ यहाँ पर देखिए finally इनका decomposition हो जाता है और यहाँ पर formation हो जाता है क्या secondary alcohol का this is the main product main product आप secondary alcohol तो यह था lithium aluminum hydride के द्वारा ketone का reduction किसमे alcohol में इसी तरह से कुछ reductions कुछ functional group के reductions हम और आपको बताते हैं example के तरब पर तो आईए यहाँ पर एक दूसरा जह हम reduction पढ़ते हैं और यह reduction है हमारा इमीन सेंतेसिस इमीन की संतेसिस देखते हैं कि किस तरह से lithium aluminum hydride के थ्रूव इमीन स्वारी इमाइड जह है यह इमीन में कनोट होता है इमीन संतेसिस प्राम इमाइड बाइ लीथियम aluminum hydride तो यहाँ पर देखिए चोकि हमने explanation इसके पहले आपको बता चुका है बता चुका हूँ इस इस आवर इमाइड CS3-CONH2 और यहाँ पर हम अटेक कराते हैं lithium aluminum hydride से this is lithium aluminum hydride ALS3- lithium plus अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यह पूरा का पूरा hydride कहाँ अटेक करेगा इस carbon पर अटेक करेगा तो simply यह front से अटेक नहीं करेगा इसका अटेक कहाँ से होगा यहाँ से होगा इस तरह से यह back side अटेक करेगा और जैसे ही back side अटेक करेगा तो यहाँ पर यह group further further delocalize होगा और यहाँ पर CS3 CO H NH2 और यहाँ जूड जाएगा ALS3 this is minus LI plus और इस तरह से हमारा यहाँ complex बन जाता है एक दम सेम जैसे आपने ketone में देखा सेम उसी तरह से इसमें होता है इस तरह से जो है यह यहाँ पर जूड जाता है ओके फिर further क्या होता है यहाँ पर की यहाँ यहाँ पर इसको further पुना react कराते हैं तो यह एक दो तरीके से यह प्रोसीडू सकता है जैसे यहाँ अटेक किया हाइडाइड आयन यहाँ पर आ करके जुड़ा यह थोड़ा सारी सेम्बिलिंग आ सकता है कि इसको कुछ इस तरह से भी लिखा जा सकता है यहाँ पर आपर आल आल टू लिथियम अलूमिने मां डाइट अ तो इस केस में यहां हुमें यहां थोड़ा सा कम्प्लिकेशन है इस केस में इस रेक्शन में तो इस रेक्शन को हम कुछ इस तरह से समझते हैं कि यहां पर देखिए सब्सक्राइब करता है इस कार्बोनी ग्रोप पर और यह बांड डिलोकलाइज हो जाता है और यह पूरा कपूरा यहां पर आपके जोग जाता है तो जैसा कि हमने आपको बताया चुक नाइटोजन बाब नाइटो पूरा पोरा यह है रिएजन राइट को यहाँ पर नहीं देता है अब क्या करें कि हम जो सॉल्वेंट्न यूज करेंगे से हईड्रोजन देखें किया होगा है यहां पर देकि यह ब्रेकिंग हो ुआ लॉन पेर यहां दे इस तरह से जैसे ही लोन पयर यहां आय है और यहां से highdoxyl group यह है eliminate हो जाए यहां क्या fraction हो जाएक के फार्मेसिन हो जाए का और फिर यहां से बार डी लॉप्लाईज होता है nitrogen की तरह हमारा carbon क्या हो जाता है एक हो इस तरह से a mechanism जाती है कुछ इस तरह से गन्ना समझना है तो आए कुछ इस तरह समझनाते हैं कि R, C, O, H यहां हमारा है N, H2 और यहां है H यहां अब रिखा दिखा दीजी यहां से देखिए हाइडाइड हाइडाइडाइड गूरूप आपका इलिमिनेट हो गया और यहां पार्म हो गया R, C, W, N, H2 और यहां आगए H पर दिखी हो गया पॉजिटिव अब क्या होगा पूर्ण यहां से अपना इलेक्ट्रान ले लेगा और यहां बना लेगा R, C, H यहां हो गया H और यहां हो गया आपका N, H2 अब क्या होगा अब यहां पड़ेंगा अगला ऐलूमीनियम है अब यहां से लेगा और यहां बना लेगा आर सी यहां फार्मिसन हो गया एक प्रोसेस हमारा यह है अग दूसरा प्रोसेस हमारा क्या है कि हम इस तरह से तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि लिटे मेलिमिनियम हाई डाई बहुत ही यूजफुल रियेजेंट है एमीन के संथसिस में आई इसका नेस्ट संथसिस देखते हैं अगला संथसिस समारा है रिडेक्शन ओफ नाइट्राइल वाई अलुमिनियम है यानि इस नाइट्राइल का रिडेक्शन नाइट्राइल का मतलब आप जानते होंगे C-Triple Bondion और यह C-Triple Bondion कैसे से रिडेच होता है है र-C-Triple Bondion यह रिडेच होता है in the presence of Lithium-Aluminium Hydrate इस च्हसोर के साथ यह बनाता है यह भी आमिन में कनवार्ट होता है र-3-MS-6 इस तरह से इसका रिदक्षिन होता है। इस बसलि देखा जाये, तो नाइट्राइल था नाइट्राइल से गवार्टे तो प्रिम्री अम्नीज बाइट्स By reaction with lithium-aluminium hydride, during the reaction, the hydride nucleophile attack the electrophilic carbon in the nitrine to form an imine, a imine intermediate co-formation होता है, and that imine once stabilized by levis acid base complexation, the imine salt can accept a second hydride to form a di-anine, यानि दू तरह का इसमें intermediate का formation होता है, एक तो di-anine का formation होता है, और दूसरा imine anion का formation होता है, then the di-anine can then be converted to an amine by addition of water, और जब इस di-anine में हम water का addition करा देते हैं, तो वो amine में convert हो जाता है, यह है हमारा nitrile, और यह हमारा primary amine, यह inter-converted होता है, तो आईए हम इसके तरह से mechanism के बारे में explain करते हैं, कि यह किस तरह से inter-convert होता है, यह safety-anine में होता है, तो अगर हम mechanism देखे हैं, तो mechanism हमारा कई step involved करता है, mechanism involves so many steps, step number one, फस step में क्या होता है, nucleophilic attack आप दी hydride आया है, अगर हम देखें, और यहां लेजिए, और यहां लेजिए, lithium plus, hydrogen, al, h, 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 और यह है, minus, यहां देखें, यहां पर यह type किया, यह bond आज को खाना है, और यहां लेजिए, यहां क्या बना लेता है, यहां बना लेता है, और क्या होता है, h, यहां देखिए, double bond में पुर्मात होगिया, और यहां क्या देखें, और यहां क्या देखें, और यहां क्या देखें रहता है, किस तरह सी, एक complex का पार्यों से होता है, दूसरे इस्पे में क्या होता है, second new blue philic attack by the high die down, and second new blue philic attack by the high die down, दूसरे में क्या होना है, है इस्पे में पुर्मात है, इस्पे में पुर्मात है, और यहां जागा अल, कि हम देखें, ह, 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 मिली phil plus, इन देखें, और देखें, फिर यहां यहां यह attack on price पर है, और यहां जागा बगता है, और यह इस्पे में पुर्मात आजाता है, तो अब आप में देख सकते हैं, कि हम यहां पर क्या एक पर इनी इंटर्मेडियर वर्मिशन उजद पर इसको लुटे र, C, H, नहीं हो गया, नहीं एक नहीं जो गया, H, और इहां था क्या गया, N, जो भूलन पोर, विकलन पोर, क्योंकि ये इनका हो गया, इस क्या बढ़ियर आ जो खिर अ नहीं हो गया, अब जिखे एम उसको नहीं हो गया, हम लीखे मागशाकर हसरह करें, और यह क्या गिए अलुनियमम फ्रूमिशन हो है, इस तरह से आपने देखा फर्दर क्या होता है कि इससे नहीं जिसमें इसका जए फर्दर और प्रोपोनीशन करा दिया जाता है इससे नहीं जिसमें इस तरह में क्या आता है इसरे नहीं करने कि अब पहल पूपोनीशन वाई इडिशन अप वाटर कुगी बने जाने बेटीश बोपोनीशन तो एक में जो हमारा नास्ट पारट आता है तो आता क्या है तो इस रियक्शन से में होता क्या है कि यह तो पोला गाई यह तो यहां से सिस्टिक्यूट हो गाई लेकिन यह वांड भी यहां से ड्रेकडाउन हो गाता है और यहां फानली क्वार्मेशन होता है H, C, R, H और N, H और H यह भी आउरता A, A A यहाँ फाइनल फार्मेशन होता है A, A इस पहसी और पुलर यहाँ फार्मेशन होता है A, L, H3 A, L, H3 L, H3 और यहाँ L, H3 और यह फिर L, H3 L, H3 L, H3 फिर आपसमें इंटरेक्ट करते हैं और फिर फिर फार्मेशन करते हैं L, H2 इस तरह से आपने देखा तरह से यह हमारा N, H3 जय है आपसमें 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 Amine Anion once stabilisht by Davis Acid Base complexation Amine Salt and accept its second hydride to form a Di-N-I-N the formation of di-Anion and then di-Anion can then be converted to an amine by addition of water जैसे ही पोनिट यहां पर दाईmis यान इंट ऑन ह्डेकशत, जैसे ही यहां पर दाई-गयान एक- रहर थों दाई-गयान , यहां पर भीड़ के साथ अद करा जाता है? यू आई-ए्वें में पर्फुर्ट हो जाता है तो इस वीज the अबितियों, है दूनियों, है राई है, that's all, thank you.